और अब एटमी थ्रेट से जुड़ी विनाशक खबरों के लिए देखिए न्यूक्लियर टेंशन टॉप 9।
रूस की एयरफोर्स अब Tu-95 strategic bomber से यूक्रेन पर मिसाइलें दाग रही है। रूस के Tu-95 bombers ने कैस्पियन सागर से लंबी दूरी की क्रूज 101 मिसाइलों से यूक्रेन के सैन्य ठिकानों को निशाना बनाया। बॉम्बर स्ट्राइक से यूक्रेन को बड़े पैमाने पर नुकसान हुआ है।
न्यूक्लियर टेंशन के बीच रूसी एयरफोर्स के सबसे पावरफुल फाइटर जेट सुखोई 35 को भी यूक्रेन के मोर्चे पर लगाया गया है। सुखोई 35 फाइटर जेट्स ने यूक्रेन की फ्रंटलाइन पर भीषण बमबारी की तो यूक्रेन के एम्यूनिशन डिपो को भी टारगेट किया।
न्यूक्लियर खतरे के बीच रूसी एयरफोर्स को सुखोई 34 फ्रंटलाइन बॉम्बर्स का नया बैच मिला है। रूस की डिफेंस कंपनी ने Su-34 bombers के नए वर्जन को यूक्रेन युद्ध की जरूरतों के मुताबिक अपग्रेड किया है।
आज रूसी सुरक्षा परिषद की बैठक में 16 महीने से जारी यूक्रेन युद्ध की समीक्षा हुई। प्रेसिडेंट पुतिन ने कहा कि मिलिट्री ऑपरेशन कुछ महीनों में अंजाम तक पहुंचेगा। इस बीच आशंका जताई गई है कि रूस अब टैक्टिकल न्यूक्लियर बमों का इस्तेमाल कर सकता है। रूस और ब्रिटेन के बीच न्यूक्लियर वॉर की आशंका बढ़ गई है। एक टीवी शो के दौरान ये दावा सैन्य विशेषज्ञ एलेक्सी लियोनकोव ने किया है। उनके मुताबिक अगर ब्रिटेन ने मॉस्को पर ड्रोन अटैक किया तो रूस की ओर से परमाणु अटैक का विकल्प खुल सकता है। नॉर्थ मैसिडोनिया ने पुतिन को बड़ा झटका दिया है। रूस से मिले फाइटर जेट सुखोई 25 को उसने यूक्रेन को सौंप दिया है। सुखोई 25 फाइटर जेट को यूक्रेन अब रूस के खिलाफ इस्तेमाल करेगा। ये एयरक्राफ्ट अब अमेरिकी मिसाइलों के साथ अनगाइडेड रॉकेट जुनी से लैस है। भीषण युद्ध के बीच क्रेमलिन ने दावा किया है कि यूक्रेन का युद्ध विराम करने का कोई इरादा नहीं है। क्रेमलिन के मुताबिक यूक्रेन ने बातचीत के जरिए युद्ध का समाधान निकालने की अभी तक कोई इच्छा शक्ति नहीं जताई है। रूस की न्यूक्लियर धमकियों के बीच जर्मनी अब यूक्रेन को सबसे पावरफुल मिलिट्री व्हीकल्स देने वाला है। यूक्रेन युद्ध के लिए जर्मनी के TP-1 बख्तरबंद वाहनों को किलर वेपन से भी लैस किया गया है।
स्टार्ट संधि टूटने के बाद अमेरिका और रूस के बीच न्यूक्लियर तनाव बढ़ रहा है। बाइडेन प्रशासन ने कहा कि नई स्टार्ट संधि का उल्लंघन होने के बाद अमेरिका अब न्यूक्लियर हथियारों से संबंधित डिटेल शेयर नहीं कर रहा है। अमेरिका के मुताबिक रूस लगातार एटमी वेपन की लोकेशन और डाटा छिपा रहा था।